महाराष्ट्र के अंदर पाँच तारीख को नई सरकार का शपथ ग्रहण समारोह होना है, लेकिन इस समारोह के अंदर मुख्यमंत्री पद की शपथ कौन लेगा ये अब तक साफ नहीं हो पाया है। एक बात आपको याद होगी कि लोकसभा चुनावों के अंदर जब इंडिया गठबंधन बना था तो उस दौरान पर BJP पार्टी बार-बार इंडिया गठबंधन पर यह कहकर तंज कसती थी कि पूरी की पूरी बारात तो तैयार हो गई, लेकिन दुल्हा कौन होगा ये तो नहीं पता। अब ठीक वैसे स्थिति जो है वो महायुति की महाराष्ट्र के अंदर नजर आ रही है। पूरी की पूरी बारात तैयार है, सभी लोग नाचने गाने के लिए तैयार है, बैंड बाजा तैयार है, लेकिन असल में दूल्हा कौन होगा ये साफ नहीं हो पाया है। कौन सा दूल्हा जो है वो पूरी की पूरी बारात लेकर जाएगा ये पता नहीं चल पा रहा, किस दूल्हे के सर पर सेहरा सजेगा ये पता नहीं चल पा रहा है। और इस बीच में एकनाथ शिंदे जो अब तक ये कह चुके थे कि BJP आलाकमान ये फैसला लेगा कि महाराष्ट्र का मुख्यमंत्री कौन होगा, इस बीच में फिर एक बार महाराष्ट्र के अंदर एकनाथ शिंदे ने ये साफ कर दिया कि वो महाराष्ट्र के अंदर मुख्यमंत्री की सीट इतनी आसानी से तो छोड़ने वाले नहीं हैं। दरअसल आपको पता होगा कि अभी हाल फिलहाल में अमित शाह, देवेंद्र फडणवीस, अजीत पवार, इन लोगों ने दिल्ली के अंदर मीटिंग की थी। इस मीटिंग से आने के बाद एकनाथ शिंदे जो है वो अपने गांव सतारा चले गए थे और वहीं पर उन्होंने एक ऐसा इंटरव्यू दिया है और इस इंटरव्यू के अंदर उन्होंने अपनी मंशा जो है एक तरीके से आप कह सकते हैं साफ कर दी है कि वो अभी भी महाराष्ट्र का मुख्यमंत्री बनने का सपना देख रहे हैं और बार-बार BJP पार्टी को ये याद दिला रहे हैं कि भैया महाराष्ट्र का चुनाव आपने हमारे दम पर जीता है, हमारी योजनाओं के कारण जीता है और महाराष्ट्र की जनता अभी भी मुझे महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री के तौर पर देखना चाहती है। यहां तक कि महाराष्ट्र के अंदर एकनाथ शिंदे ने यह तक कह दिया था कि अगर जो महायुति के अंदर BJP पार्टी अजीत पवार की पार्टी को ना लाई होती तो हम 100 से 120 सीटों पर चुनाव लड़ते और सबसे ज्यादा सीटों पर चुनाव लड़कर हम सबसे ज्यादा सीटें जीत कर लाते और महाराष्ट्र के अंदर सबसे ज्यादा सीटें जीतने वाली पार्टी भी बनते। और फिर उसके बाद तो अब आप समझ सकते हैं इशारों इशारों में एकनाथ शिंदे ने क्या कुछ कहने की कोशिश कर दी। इस बीच में इंडियन एक्सप्रेस को उन्होंने जो एक विस्फोटक आप कह सकते हैं इंटरव्यू दिया है वो वाकई में BJP पार्टी को 440 वोल्ट का झटका लगने वाला हो सकता है, क्योंकि BJP पार्टी अब तक ये साफ नहीं कर पा रही कि उनका मुख्यमंत्री कौन होगा कौन नहीं होगा। देवेंद्र फडणवीस अब तक मानिए कि एकनाथ शिंदे और अजीत पवार के साइड होने के बाद सीएम पद की रेस से ये साफ हो गया कि अब देवेंद्र फडणवीस जो है वो महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री बनने वाले हैं और जल्द से जल्द शपथ ले लेंगे। लेकिन आज समझ लीजिए आठ से नौ दिन हो चुके हैं, लेकिन अब तक ये साफ नहीं हो पाया महाराष्ट्र में मुख्यमंत्री कौन होगा। इस बीच में एकनाथ शिंदे जो बार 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 ऐसी हरकतें कर रहा है जो ये साफ दर्शा रहा है कि वो एकनाथ शिंदे जो है महाराष्ट्र का सीएम बनना अभी भी चाह रहे हैं। वो इतनी आसानी से महाराष्ट्र के सीएम की कुर्सी BJP को सौंपने के लिए तैयार नहीं है। इंडियन एक्सप्रेस के इंटरव्यू में उन्होंने क्या कुछ कहा जरा वो देख। इंडियन एक्सप्रेस की रिपोर्ट के मुताबिक शिंदे ने कहा कि मैं जनता का सीएम था, मैं कहता रहा हूं कि मैं केवल सीएम नहीं था बल्कि एक आम आदमी हूं। मैं जनता की समस्याओं और उनके दर्द को समझता हूं और मैंने उन समस्याओं के समाधान की कोशिश की जैसा कि मैं आम लोगों के लिए काम करता हूं। ऐसे में लोग मानते हैं कि मुझे सीएम बनना चाहिए। इस बीच में शिंदे ने राज्य में कुछ वर्गों की मांग के बारे में जब उनसे सवाल पूछा गया तो उन्होंने जवाब में कहा कि उन्हें फिर से पद संभालना चाहिए। उन्होंने BJP के केंद्रीय नेतृत्व को भी याद दिलाने की कोशिश की कि उनके नेतृत्व में विधानसभा का चुनाव सफलतापूर्वक लड़ा गया और उन्होंने ये बात भी दोहराई कि उनकी पार्टी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह द्वारा लिए गए फैसले का समर्थन करेगी। यानी भैया ये एकनाथ शिंदे जी वो तो कहकर चले गए और इशारों इशारों में उन्होंने बहुत कुछ कह दिया। मुझे लगता है कि वो इशारे भी नहीं, वो साफ और स्पष्ट तौर पर ये कह रहे हैं कि आपने विधानसभा चुनाव हमारे दम पर जीता है तो मुख्यमंत्री मुझे बनाना चाहिए और जनता भी ये जानती है। हाँ, वो बार-बार जनता को बीच में भले ही लेकर आ रहे हो, लेकिन वो ये जानते हैं कि वो अभी भी महाराष्ट्र का सीएम बनना चाहते हैं। और इस बीच में सबसे बड़ी चीज आप ये देखिए कि एक उनको प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी थी, जब वो अमित शाह से मिलकर आए थे तब कहा गया कि वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर कर हो सकता है कि बता दे कि महाराष्ट्र का सीएम कौन होने वाला है। यहाँ तक कि जो अजीत पवार की एनसीपी है और साथ ही में जो देवेंद्र फडणवीस और BJP पार्टी और साथ ही में एकनाथ शिंदे, इन तीनों चारों पार्टियों का जो था एक मीटिंग होने वाली थी, वो कैंसिल करके एकनाथ शिंदे अपने गांव सतारा चले जाते हैं और स्वास्थ्य कारणों का हवाला दिया जाता है कि उनकी तबीयत ठीक नहीं चल रही है, इस कारण से वो सतारा जाएंगे। अब देखिए वो तबीयत खराब थी या जानबूझकर ये कारण दिए गए, क्योंकि एकनाथ शिंदे अभी भी किसी भी तरीके से तारीख बढ़ाना चाहते हैं आगे ताकि BJP पार्टी जो है वो उनको सीएम बना दे और सीएम की कुर्सी पर वो बने रहे। ये सवाल इसलिए भी पूछा जा रहा है क्योंकि अचानक से उनकी पहले वो एकनाथ शिंदे जो हैं देखिए अमित शाह से मिलकर आते हैं, इस बीच में वो शरद पवार के बेहद करीबी नेता जितेंद्र आव्हाड से भी मिलते हैं। और मैंने आपको बताया शरद पवार के वो इतने करीबी नेता हैं कि मान लीजिए आप उनको उनकी परछाई एक तरीके से माना जाता है, उस नेता से जो है एकनाथ शिंदे की मुलाकात होती है और इसके बाद जो मीटिंग्स होने वाली थी उसको कैंसिल कर दिया जाता है। एकनाथ शिंदे सतारा पहुंच जाते हैं। यहां तक कि एकनाथ शिंदे को लेकर यह भी कहा गया कि वो शरद पवार के गुट के संपर्क में भी हैं और ये कहीं ना कहीं बात BJP पार्टी के लिए बेचैनी बढ़ाने वाली भी हो सकती है। और इसी बेचैनी का फायदा उठाते हुए एकनाथ शिंदे जो अब तक बीमार चल रहे थे, इस बीच में उनका इंटरव्यू सामने आता है। सोचिए, बीमार चल रहे थे और उनका इंटरव्यू सामने आ रहा है। कहा गया कि उनको सर्दी, खांसी, जुकाम हो रहा है, गले में दर्द हो रहा है, इस वजह से वो अभी जो है इन सारी चीजों को, सारे प्रोग्राम्स को थोड़ा डिले कर रहे हैं और फिर उसके बाद उनका ये इंटरव्यू सामने आता है। तो आप समझिए किस तरीके से पूरा राजनीतिक घटनाक्रम जो महाराष्ट्र के अंदर चल रहा है, साफ तौर पर ये दिखा रहा है कि एकनाथ शिंदे जो है अभी भी लास्ट तक आप समझ लीजिए कि, कि जब तक शपथ ग्रहण समारोह नहीं हो जाता, जब तक कोई भी मुख्यमंत्री जो है वो शपथ नहीं ले लेता, तब तक जो है एकनाथ शिंदे BJP पार्टी का सरदर्द बने रहेंगे और लगातार ये बार-बार एहसान दिखाते रहेंगे कि एकनाथ शिंदे के नेतृत्व में विधानसभा चुनाव लड़ा गया और उन्होंने अच्छी जीत हासिल की। और आप ये समझिए कि बार-बार एकनाथ शिंदे ये बात कह रहे हैं, उनके कहने का क्या मतलब बनता है जब ये बात वो साफ कर चुके कि, और ये भी साथ में कह रहे हैं कि वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और अमित शाह जो हैं वो जो फैसला लेंगे वो हमें स्वीकार है। इस बीच में कभी एकनाथ शिंदे का बयान सामने आ जाता है तो कभी उनके कुछ नेता कह देते हैं कि उन्हें महाराष्ट्र का मुख्यमंत्री होना चाहिए। अब ये क्या खिचड़ी महाराष्ट्र के अंदर पक रही है और कब तक पक पाएगी, ये अभी किसी की भी समझ से परे हो रहा है। क्योंकि महाराष्ट्र के अंदर जो चीजें बहुत आसान नजर आ रही थी, बहुत सिंपल नजर आ रही थी कि बड़ी आसानी से BJP पार्टी एकनाथ शिंदे को इन चुनावों के बाद किनारे लगा देगी, देवेंद्र फडणवीस को जो है वो मुख्यमंत्री बनाएगी क्योंकि वो ज्यादा से ज्यादा सीटों पर चुनाव लड़ रही है और फिर ज्यादा से ज्यादा सीटें BJP पार्टी के पाले में जाएगी। ऐसे में एकनाथ शिंदे को बड़ी आसानी से किनारे लगा दिया जाएगा और अजीत पवार भी एकनाथ शिंदे को तो मुख्यमंत्री बनते हुए नहीं देखना चाहते होंगे, क्योंकि वो खुद भी ऐसी मंशा रखते हैं कि उन्हें मुख्यमंत्री महाराष्ट्र का बनाया जाए और जब उन्हें नहीं बनाया जा रहा है तो फिर एकनाथ शिंदे को वो कैसे बर्दाश्त करेंगे। इसलिए BJP पार्टी की हाँ में हाँ मिलाते हुए अजीत पवार भी उनके साथ नजर आए। इस बीच में देखिए आप, एकनाथ शिंदे जो है वो कहीं ना कहीं आप समझिए कि BJP पार्टी जितनी आसानी से उन्हें सोच रही थी कि उन्हें किनारे लगाया जा सकता है, उतनी आसानी से एकनाथ शिंदे जो है वो किनारे लगने वाले हैं नहीं। और अब जब तक महाराष्ट्र में सीएम पद की शपथ कोई व्यक्ति नहीं ले लेता तब तक महाराष्ट्र में सस्पेंस बरकरार रहेगा। ये सबसे बड़ा सवाल अब इस वक्त है कि महाराष्ट्र का सीएम कौन होगा, महाराष्ट्र का दूल्हा कौन होगा। पूरी बारात तैयार है जाकर शपथ लेने के लिए, लेकिन अब तक महाराष्ट्र के सीएम फेस से पर्दा नहीं उठ पाया है। बहरहाल आप लोग इस बारे में क्या कुछ कहते हैं नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा और ऐसी अपडेट से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए online news Bharat. मैं आपके साथ शालिनी, धन्यवाद।